सब्सक्राइब करें एवीपी गंगा सब्सक्राइब करें लेकिन इस तरीके से अगर आपके वीडियो बारल होंगे शराप पार्टी करते आप देखे जाते हैं आम साइक्ट का उलंगन करते हैं बज़बानी करते हैं आप तो यह विदायक को शोभा नहीं देता और पार्टी की साथ पे भी बट्टा लगता है और अब आमिर श्राह ने मुहर लगा दी है इन्हें बर्खास्त कर दिया गया अजीत भाजपा से निकाले गए विधायक प्रणब चांपियन अजी प्रिया देखिए ये कारवाई देरवाई कर दी जाए थी और आश्रे की बाती है कि जो प्रदेश संगठन है प्रदेश में सब भाजपा का वो भी पूरी कारवाई से अन्जाम था लेकिन दिल्ली से जो वरिष्ट मेता थे उन्होंने इस बात की पुष्टी की कि प्रदेश बाजपान निस्ट काल के लिए बढ़ा दिया है लेकिन देर रात होते होते उनका निस्कासित की ख़बर भी आने लगी थी उस्टी के बाद यह एक दम जब कंफर्म हो गया पुष्ट हो गया कि वो निस्कासित कर दिये गया है तो तो प्रदेश अंगठन की को उनको निस्कासित कर दिया तो अब देखना यही है कि जो यह मुहीम चल लई थी विवादों के चैंपियन के विवादों का अंत होता है कि नहीं और यहा चैंपियन का अगला रूख क्या होगा चुकि वो चोथी बार के विदायक है बहुत बरिश विदायकों में आते हैं यहां करीम आदा दर्गन विदायक ही ऐसे होगी कि चोथी बार मता राज्ये बने के पास के लगतात दीत रहे हैं और अब चैंपियन क्या होगा चुकि वो अपने छेतर में लोग पिरियतों हैं ही अब वहां का समाज, वहां की सोसाइटी, वहां की लोग उनके बारे में क् पास के निकाले जा चुके हैं, और कॉंगरेश में भी मुझे लगता है कि उनके लिए कोई जगे नहीं है, हो सकता है कि वो बस्ता की तरफ रूख करें और असली बैरोमेटर उनका असली मानत वहां की जंता पैकरेगी, अब अब अजीत लेकिन देखे एक चीज तो इस तरीके के पार्टी भी अभी हमने देखी हैं और उसमें लब्जों का इस्तमाल किया जाता है, उत्राखन के लिए हो हिंदुस्तान के लिए हो, लेकिन एक शिकन तक नहीं है, बयान भी इन्होंने सामने दिया था कि ये वीडियो बहुत पुराना है, अब इसको इस तर्वाई के लिए कहा गया था, लेकिन सब्दे समाज का दवाव किसी भी राजनितिक जल्पर भाई पड़ता है, बिलकुल, और सब्दे समाज में इतना दवाव था, सोचाइटी में इतना दवाव था भाजपा के उपर, सोचल मेडिया से लेकर, इलेक्टरिक मेडिय सिवलाई सोचाइटी इस तरह की रिवाचित विदयाकों को अपना मेता मानने से कताई इंकार चरती है, और किसी भी किमत पर तयार नहीं होती, और इस तरह से अपने भी सिकन के बात की है, कि चैंपियन के चेहरे पर को सिकन नहीं है, तो मुझे लगता है कि पिछले एफ़ सिवलाई से वो खुद भी चाने लगे थी कि उनको पार्टिशन इसकासित कर दिया जाए, क्योंकि देगे इक में प्रिया कई दाउं पेज होते हैं, और एक बाहर की पोलिटिक्स हो गई, एक सदन के बीतर की उती रांसवा के बीतर क्या होना चाहिए, अब वो क्यों से दल सिवलाई से रहेंगे, उनकी सदस्धा रहेगे की नहीं रहेगे याई हटी है, का वाजन से दिल कि दो दूसरी सर्य के इसाना बेग रहे हैं है, तो दो तरह की पोलिटिक्स ही, एक सदन के भीतर की और वाफिल्टिक्स ही Tel बिल्कुल लेकिन आज बरखास्ट हुए प्रणब चैंपियन कल नोटिस जारी कर दिया गया अब बने रियाजित जरतल ये जो कौपी आप देख रहे हैं ये नोटिस की कौपी है और दूसरी जिस विंडो में आप नास्ते गाते देख रहे हैं श्रक्स को वो प्रणब में आते हैं हालाकि इस पर सफाई ये दी जाती है कि वीडियो अभी का नहें तीन साल पूराना है लेकिन किस तरीकी से तवंद्चे पर डिस्को की आयन होने जरा एक बार सुनाते हैं देखे लिए पूरा भता है पूरी इतल्चों तरीकी बड़ीर में फीन हिन वोड़ी इतल्चों पैसे पीज़्िए जिसुन गार्भी आप अधोलो जिस्के हम अंहें शोड़ Τοम परो बूर्स में दंपकर आप अशे सबतल में परादन डर्स सब सारीकर एंख बादने उस् ليहा वेलिए mechanics झाल फॉर सोलेख प्रै झाल थाई किक्टार स्वायसे पह्यास तो ये है प्रणाप चांपियन का अंदाज एक विधायक का अंदाज एक प्रतिनीधी का अंदाज जो प्रतिनीधित्व करते हैं एक शेत्र का ये हैं विधायक और देखी किस तरीके से आम्स आक्ट का भी उलंगन कर रहे हैं शराब पाटी चल रही है घर में और खुले आम्स आक्ट का उलंगन किया जा रहा है हाला कि इस पर सफाई बीनों पेश जरूर की है लेकिन इन सब के बीच दर असल तीन महीने के लिए पाटी से इन्हें निलंबित किया गया सस्पेंट कर दिया जाता है उसके बीच में ये वीडियो सामने आ जाता है इससे पहले भी कई ऐसे वीडियो सामने आती लेकिन इस वीडियो सामने के आने के बाद जितने सवाल खड़े हुए हैं उसको भी तो दिखाई है और दूसरा अपरात क्या है अगर लैसेंस हतियार है हतियार के अंदर गोली न उमर से हतियार में चला रहा हूं अब मैं 53 साल का हो गया हूं लैसेंसी हतियार में रहें लोड़ेड नहीं है और किसी जनम दिन में फंक्चन खतम होने के बाद रात को एक डिड़ बज़े अगर घरवालों के साथ हमने इंजॉय किया कौन नहीं करता पक्योंकि मेरा नाम कुम पी का खेल समझा यह नहीं देखा कि जो एक सभ्य समाज है उस पर क्या असर पड़ेगा इस वीडियो का इस फुटेज का बरखास्त हो गया है पीड़ा जरूर है लेकिन जो सवाल खड़े हुए थे यह भी साथ में कहा अगर आप किसी की नेगटिव छवी को देखते हैं त कहा एक सिक्के के दो पहलू होते हैं तो आप सिर्फ दूसरे पहलू को ना देखें नेगटिव को ना देखें पॉजिटिवनेस क्या है मेरे भीतर उसको देखें उसको प्रमोट करें अब इनको जब यह आवास हो गया था कि पार्टी को सक्त मेरे लेने वाली है तो तब कि इस तरह की सफाई और इस तरह की बयानों पर यह अपने उतर से नजर आए इन्हें लगने लगा था कि अब कुछ कारवाई हो सकी है तो उसको फिर जनता उसी तरह से जवाब देती है और अभी जो इस तरह का परचलना राजिती में चल आ है तो उसमें कम चकम अब पिछले जो 10-15 सालों में जो एक नया ट्रेंट आया है कि लोग और जनता अबरादिक सही के या उद्धन टाइट या दबल निर्वाचित परचलनेदियों को नहीं चाहती है वो उनके परचलनेदी ही पड़े लिखे हो सब्य हो सदन में सवाल उठाएं चेतर के विकास के बात करें तो फिर अब इन सारी बातों के बात मैं एक बात और यहां कहना चाहूंग ट्रंदिंग पोट यए टाक करेगा कि कौल प्रणूंसीं चैंपियन की राजिनीटी समफ्त हो जानी है या कौल प्रणूंसीं चैंपियन मदल किस सिंबल पर सबार होकर आगे बढ़ते हैं या वो फिर निर्दलिये अपनी राजितिक को आगे बढ़ते हैं लेकिन अब जो प्रिस्थितियां पहला हो गई है उनके लिए काफी मुश्किल बढ़ा दोर सुरू हो जा रहा है उनकी रहा आगे की आसान नहीं है और जिस तरह से वो पहले भी हिर्दले जीत चुके हैं तो अब वो समिकरन थोड़ा बदले हुए दिखाए दे रहे हैं क्यो बिल्कुल और जिस पार्टी के साथ आप जुड़े हुए हैं इन दिनों वो पार्टी बुलंदियों पर है लेकिन उसके बाद इस तरीके से आप फरकते करते हैं और अपना रॉब दिखाते हैं कि श्रेत्र में मैं ही हूँ तो मेरा बर्चस्व है पार्टी का बर्चस्व पार्टी आपके लिए माईने रखती है उस समाज को आप एक अलग नजरिय से देख रहे हैं क्या उस समाज का हिस्सा बनके आप रह सकते हैं ये तस्वीरे उसको बया कर रही है और इसी समाज ने आज बहइसकार कर दिया इनका बहुत शुक्रिया जीत आपका माम जानकारी के लिए